हाय, मैं प्रशांत, आप सभी का अपने YouTube channel Equity2Commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में आपको निफ्टी के लिए एक ज़बरदस्त और पावरफुल intraday TRADING STRATEGY बताने जा रहे हैं, जिसके बेसिस पे आप काफ़ी आसानी से इंट्राडे ट्रेडिंग कर सकते हैं। और ये जो स्ट्रेटजी है इसमें सबसे खासियत क्या है, इसको आप आसानी से यूज कर सकते हैं, काफ़ी सिंपल है और इजी टू यूज है। यानी यहाँ पे सिर्फ आपको दो तीन बातों का ध्यान रखना होता है, उसके बाद आप इसके बेसिस पे काफ़ी आसानी से इंट्राडे ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको entry point, stop loss, target वो भी काफ़ी वेल डिफाइंड मिलेगा, एकदम एग्जैक्ट मिलेगा, जिसमें कोई कंफ्यूजन आपको नहीं होगा। तो इस स्ट्रेटजी के बेसिस पे अगर आप ट्रेड एग्जीक्यूट करना चाहते हैं निफ्टी में, तो आप इस वीडियो में लास्ट तक बने रहें। तो आगे मैं आपको इसी तरह का स्ट्रेटजी बैंक निफ्टी के लिए बताऊंगा, लेकिन उसके लिए आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर दबा दीजिए, ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करो वो वीडियो आप तक पहुंचे, उस वीडियो को आप मिस ना कर पाए। तो चलिए आज हम इस वीडियो में देखते हैं निफ्टी के लिए एक ज़बरदस्त पावरफुल इंट्राडे स्ट्रेटजी जिसको यूज करना काफ़ी आसान है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम चार्ट पे आते हैं, देख सकते हैं यहाँ पे हम निफ्टी के चार्ट पे आ गए और यहाँ पे हम टाइम फ्रेम कौन सा इस्तेमाल कर रहे हैं, फाइव मिनट वाला टाइम फ्रेम इस्तेमाल कर रहे हैं। क्योंकि अगर आप इंट्राडे ट्रेडिंग करते हैं तो जनरली आप क्या करते हैं, फाइव मिनट वाला टाइम फ्रेम इस्तेमाल करते हैं या फिर फिफ्टीन मिनट वाला। तो यहाँ पे हम फाइव मिनट वाला ज़्यादा प्रेफर कर रहे हैं। तो चलिए इसके बेसिस पे हम इंट्राडे स्ट्रेटजी फॉर्म करते हैं। कौन से डेट को, नाइनटीन में, यानी आज के ही डेट में। इसके बेसिस पे हम कैसे अपना इंट्राडे स्ट्रेटजी सेटअप कर सकते हैं और यहाँ पे हमारा जो भी टारगेट बनता वो क्या टारगेट बनता, फिफ्टीन थाउजेंड एट फिफ्टी का टारगेट बनता और वो टारगेट प्राइस आसानी से इसने हिट कर दिया, इनफैक्ट उससे नीचे ही ट्रेड कर रहा। तो कैसे हमने यहाँ पे अपना टारगेट प्राइस फिफ्टीन थाउजेंड एट फिफ्टी के लेवल पे रखा है और यहाँ पे हमने क्या ट्रेड लेंगे वो हम फाइंड करते हैं। तो यहाँ पे बस आपको दो पॉइंट ध्यान में रखना होता। पहला, आपको हाई के ऊपर फोकस करना रहता है, यानी आज दिन में जो भी आपका हाई बना उसके ऊपर ध्यान देना रहता है। और दूसरा पॉइंट क्या रहता है, आपको लो के ऊपर फोकस करना रहता है। बस यही हाई और लो के बेसिस पे क्या करेंगे हम यहाँ पे निफ्टी के लिए एक पावरफुल इंट्राडे स्ट्रेटजी बताएंगे, जिसमें आपको perfect entry point, stop loss, target price सब कुछ मिलेगा, वेल डिफाइंड मिलेगा और ये काफ़ी सिंपल है। बस इस दो पॉइंट के बेसिस पे आप एक ज़बरदस्त इंट्राडे स्ट्रेटजी फॉर्म कर सकते हैं निफ्टी के लिए। तो यहाँ पे सबसे पहले हम इसके ऊपर बात करते हैं। एक हाई यहाँ बना, ये स्पाइक दिखाया, इसको हम फोकस नहीं करेंगे, इसको हम कंसिडर नहीं करेंगे। एक यहाँ पे, दूसरा इससे थोड़ा सा नीचे यहाँ पे, तीसरा यहाँ पे, चौथा और पांचवा। यानी लगभग एक छोड़ के बाकी चार जो हाई बना वो ऑलमोस्ट एक लाइन में ही बना। तो हम क्या करेंगे, इस चारों पॉइंट को ज्वाइन करते हुए एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे, ठीक है। पहला लाइन हमने ड्रॉ कर लिया, दूसरा। अब यहाँ पे हमें क्या लो पे फोकस करना है, एक लो यहाँ पे, दूसरा लो यहाँ पे, तीसरा लो यहाँ पे। अगर हम इस लो और इस लो के ऊपर बात करें तो यानी ये आपका हायर लो पैटर्न का फॉर्मेशन किया, और अगर हम इसको ऐसे लाइन ड्रॉ करते हैं तो ये ऊपर जाके इसको मिलता हुआ दिखेगा। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इस दोनों को लेके एक लाइन ड्रॉ करेंगे जो कि आपको इससे मिलता हुआ दिखेगा। यहाँ पे अगर आप देखें तो ये क्या फॉर्म किया है, ये आपका असेंडिंग ट्रायंगुलर पैटर्न का फॉर्मेशन किया है। ये क्या है, ये आपका असेंडिंग ट्रायंगुलर पैटर्न है, ठीक है। अब इसमें क्या हो सकता है, आइदर ब्रेकआउट आपका अपसाइड की तरफ मिल सकता है या फिर ब्रेकआउट डाउन साइड की तरफ मिल सकता है। और यहाँ पे देखिए प्राइस आपका नैरो होता जा रहा है, यानी ये जो स्ट्रेटजी है ये आपका प्राइस एक्शन के बेसिस पे। अगर आप इसका विड्थ देखेंगे, चौड़ाई देखेंगे, यहाँ पे ज़्यादा, यहाँ पे कम है, यहाँ पे कम है, यहाँ यहाँ पे कम है, यानी यहाँ पे हमें ब्रेकआउट देखने को मिलेगा क्योंकि इसका जो प्राइस एक्शन है वो धीरे धीरे नैरो होता जा रहा है। जैसे जैसे प्राइस एक्शन नैरो होगा वहाँ पे ब्रेकआउट के चांसेस ज़्यादा दिखते हैं और अल्टीमेटली ब्रेकआउट हमें मिला है फिफ्टीन थाउजेंड नाइन थर्टी के लेवल पे डाउन साइड की तरफ, यानी ये हमारा क्या बन जाएगा, ये हमारा यहाँ पे परफेक्ट एंट्री पॉइंट बन जाएगा। इसको मैं थोड़ा सा क्लियर कर देता हूँ ताकि आपको समझने में आसानी हो। वापस इसको हम ड्रॉ करते हैं, ये आपका ट्रेंड लाइन बन जाएगा, ठीक है। यहाँ पे हमें सेल साइड की तरफ जाना है फिफ्टीन थाउजेंड नाइन थर्टी के लेवल पे, ठीक है। एंट्री पॉइंट मेरा क्लियर हो गया। अब यहाँ पे अगर आप ऑप्शंस में ट्रेड करते हैं तो कैसे आप ट्रेड करोगे, यहाँ पे हम क्या करेंगे, नीचे साइड की तरफ ब्रेकआउट दिया, पुट ऑप्शंस बाय करेंगे। तो यहाँ पे हम in the money put options buy करना ज़्यादा प्रेफर करेंगे या फिर एट द मनी. तो अगर आप यहाँ पे एट द मनी या इन द मनी कुछ भी लो तो वो आपका कौन सा बनेगा, वो बनेगा आपका फिफ्टीन थाउजेंड नाइन फिफ्टी का पुट ऑप्शंस। ये आपका स्लाइटली इन द मनी है और नियरेस्ट आपका स्ट्राइक प्राइस का भी है। तो यहाँ पे हम फिफ्टीन थाउजेंड नाइन फिफ्टी के पुट ऑप्शंस को क्या करेंगे, बाई करेंगे। तो अगर आप ऑप्शंस में ट्रेड करते हैं तो यहाँ पे आप इसको बाई कर सकते हो। और उसके बाद देखिए प्राइस आपका ऑल the way नीचे गया। और अगर आप फ्यूचर्स में ट्रेड करते हो तो क्या होगा हमारा टारगेट प्राइस स्टॉप लॉस। अगर हम यहाँ पे टारगेट प्राइस की बात करें तो 930 पे हमने सेल किया, यानी यहाँ पे हम इजीली देख सकते हैं प्रीवियस प्राइस एक्शन के बेसिस पे। तो यहाँ पे हम फिफ्टीन थाउजेंड एट फिफ्टी तक के प्राइस के लिए जा सकते हैं, यानी यहाँ पे जो हमारा टारगेट प्राइस बनेगा वो लगभग 50 और 30, यानी टारगेट प्राइस जो होगा वो मेरा 80 पॉइंट्स का होगा। और यहाँ पे हमें स्टॉप लॉस भी फाइंड करना पड़ेगा और साथ ही साथ रिस्क रिवॉर्ड रेशियो भी देखना पड़ेगा, वो मेरे फेवर में होगा तभी ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे, अदरवाइज ट्रेड एग्जीक्यूट यहाँ पे हम नहीं करेंगे। जो स्टॉप लॉस रखेंगे वो दिन का हाईएस्ट पॉइंट, ये हमारा एज अ स्टॉप लॉस के रूप में काम करेगा, जो कि आपका 15,980 के करीब, यानी हमारा जो एसएल है वो लगभग आपका 50 पॉइंट का एसएल है और टारगेट आपका 80 पॉइंट का। रिस्क रिवॉर्ड इसमें मेरे फेवर में 50 पॉइंट रिस्क पे और 80 पॉइंट का रिवॉर्ड मिलेगा। तो इंट्राडे में आपको इतने पे जाना ही पड़ेगा।
तो उसके बाद देखिए प्राइस आपका ऑल the way आया और यहीं पे आपका लगभग इसने 15,850 के लेवल को टच किया और यहीं पे हम अपना क्या करेंगे, प्रॉफिट बुक करके एग्जिट करेंगे। अब यहाँ से मार्केट कहीं भी नीचे जाए मेरे मतलब का नहीं है, मेरे मतलब का था 15,850 के लेवल तक, यहाँ पे हमने प्रॉफिट बुक कर लिया। किसके बेसिस पे देख सकते हैं, यहाँ पे हमने सिर्फ हाई और लो को पकड़ा और उसके बेसिस पे ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया और वो हमें perfect entry point, stop loss, target सारा कुछ दे रहा। हाईएस्ट पॉइंट, स्टॉप लॉस, यहाँ पे सेल साइड की तरफ एंट्री लेना, target price previous price action के बेसिस पे देख सकते हैं 850 एक लेवल था, नहीं तो यहाँ पे आप 900 और 850 तक के लेवल के लिए आसानी से जा सकते थे। क्लियर हो गया। अब यहाँ पे हम प्रीवियस मूवमेंट को भी देखते हैं और यहाँ पे मैं आपको एक और चीज़ दिखाना चाहूँगा, यहाँ पे मैं आपको सटीक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करके दिखाना चाहूँगा। देख सकते हैं यहाँ पे आपका एक परफेक्ट ट्रेंड लाइन ड्रॉ है, जिसको अगर आप इस तरीके से ड्रॉ करेंगे तो आपको स्ट्रेट लाइन ड्रॉ देखने को मिलेगा और ये आपको क्लियर कट डायरेक्शन प्रोवाइड करेगा। तो यहाँ पे हम पीछे चलते हैं और हम कल के मूव को भी समझने की कोशिश करते हैं कि कल का जो मूव हुआ है उसके बेसिस पे हम कैसे यहाँ पे अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। तो यहाँ पे इसको थोड़ा सा हम एडजस्ट करना चाहेंगे। अब यहाँ पे देखें ये कौन सा डेट है, ये आपका 18 मई का डेट है, यानी 18 मई यानी कल। इसके बेसिस पे आप ट्रेड ले सकते थे, जिसका जिक्र मैंने अपने इंट्राडे वाले वीडियो में भी किया था, जो डेली वीडियो में बताता हूँ उसमें भी इसके बारे में मैंने डिस्कस किया था। अब यहाँ पे क्या कुछ हुआ है, एक हाई यहाँ पे बना है, एक हाई आपका यहाँ पे बना है और इसके बीच में भी एक हाई बना है। यानी यहाँ पे हम इन दोनों हाई को ज्वाइन करते हुए एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे, क्योंकि यहाँ पे क्या हो रहा था, लोअर हाई पैटर्न का फॉर्मेशन हो रहा था। क्लियर। नीचे एक लो यहाँ पे और दूसरा लो यहाँ पे और तीसरा लो यहाँ पे। फिर नीचे में क्या बन रहा था, नीचे में आपका हायर लो पैटर्न का फॉर्मेशन हो रहा था। इन सब पॉइंट को ज्वाइन करते हुए हमने क्या लाइन ड्रॉ कर दिया, सबसे पहले इस पॉइंट और इस पॉइंट को रखते हुए स्ट्रेट लाइन ड्रॉ किया, यहाँ पे इस पॉइंट, इस पॉइंट और इस पॉइंट को रखते हुए एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ किया। उसके बाद देखिए यहाँ पे हमें क्या कॉल लेना है, सेल साइड की तरफ ब्रेकआउट मिला है, एंट्री पॉइंट क्या है, यानी यहाँ पे अगर हम सेल करेंगे तो 16,330 के लेवल पे यहाँ पे हम क्या करेंगे, सेल साइड की तरफ पोजीशंस लेंगे, यानी एंट्री पॉइंट मेरा क्लियर हो गया। अब स्टॉप लॉस क्या होगा, मैंने बताया था दिन का हाईएस्ट पॉइंट, ये हाईएस्ट पॉइंट है, ये हमारा स्टॉप लॉस के रूप में काम करेगा, जो कि आपका 16,400, यानी यहाँ पे जो एसएल है वो कितना होगा मेरा, 70 पॉइंट का एसएल होगा। अगर हम यहाँ पे टारगेट प्राइस की बात करें तो टारगेट प्राइस आपका क्या होगा, 16,250, ये हमारा टारगेट प्राइस बन जाएगा। यानी टारगेट यहाँ पे जो मेरा होगा 30 इधर 50 इधर 80 पॉइंट्स का, यानी 80 पॉइंट का टारगेट प्राइस और 70 पॉइंट का स्टॉप लॉस। इस रिस्क रिवॉर्ड रेशियो के साथ आप आसानी से यहाँ पे ट्रेड कर सकते हैं। और देखिए मार्केट आपका ऑल the way नीचे गिरा और 250 के लेवल को टच किया। यानी आप यहाँ पे 19 मई को भी ट्रेड कर सकते हैं इसके बेसिस पे और 18 मई को भी यहाँ पे आपको प्रॉफिट बनता हुआ दिखा, 80 पॉइंट्स का प्रॉफिट आसानी से मिला। सिर्फ यहाँ पे हमने क्या किया, हाई को मार्क किया, उसको ज्वाइन किया, लो को मार्क किया, उसको ज्वाइन किया, इसके बाद ब्रेकआउट देखने को मिला, हमने उसके बेसिस पे ट्रेड इनिशिएट किया। इससे सिंपल आपको निफ्टी में इंट्राडे स्ट्रेटजी नहीं मिलेगा और इस मार्केट में आपको ये प्रॉफिट बना के दे रहा है जहाँ पे मार्केट बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल है और इस मार्केट में प्रॉफिट बनाना आसान नहीं है। लेकिन यहाँ पे आपको ध्यान देना, जो स्ट्रेटजी मैं आपको बता रहा हूँ, सबसे पहले इसका पेपर ट्रेडिंग करना है, डायरेक्ट आपको मार्केट में नहीं कूद जाना, डायरेक्ट कूदोगे तो नुकसान से कोई नहीं बचा सकता है। सबसे पहले आप तैरना सीखो, सबसे पहले आप किनारे में तैरना सीखते हो, उसके बाद आप नदी में या फिर समुद्र में कूदते हो। डायरेक्ट एक ही बार समुद्र में कूद जाओगे तो फिर बचाने वाला आपको कोई नहीं मिलेगा। इसलिए आपको यहाँ पे पहले पेपर ट्रेडिंग करना, फिर छोटे-छोटे अमाउंट से ट्रेडिंग करना, उसके बाद आपको मार्केट में रियल ट्रेडिंग करना, तब जाके आपको प्रॉफिट बनेगा और तब जाके आपका जो मार्केट से फियर है वो कम होता हुआ दिखेगा। उसके बाद यहाँ पे हम और पीछे चलते हैं और उससे एक दिन पहले यानी यहाँ पे हम 17 मई के ऊपर बात करना चाहेंगे। थोड़ा सा इसको एडजस्ट कर लेते हैं ताकि आपको सिंगल डे का मूव आसानी से दिख जाए। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं ये आपका 17 मई है और यहाँ पे 18 मई स्टार्ट हुआ, यानी ये जो पूरा मूवमेंट है यहाँ से यहाँ तक का वो आपका 17 मई का मूवमेंट है। अब यहाँ पे क्या कुछ हुआ है, यहाँ पे देखिए प्राइस आपका यहाँ पे ओपन हुआ है, ये हाई है, उससे पहले ये हाई है, उसके बाद ये हाई है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, हम हाई को ज्वाइन करके एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करने की कोशिश करेंगे। तो इस हाई और इस हाई को रखते हुए हमने एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ किया, ट्रेंड लाइन हमने ड्रॉ किया, ठीक है, क्लियर। नीचे में अगर आप इसको एक्सटेंड करेंगे तो इस लो पॉइंट को भी इसको ये आपको टच करता हुआ दिख जाएगा, यानी एक लो यहाँ पे बना था ओपन होते ही, उसके बाद आपका यहाँ पे बना, फिर यहाँ पे बना, फिर यहाँ पे बना, फिर यहाँ पे बना, यानी यहाँ पे हम इन सारे लोएस्ट पॉइंट को ज्वाइन करते हुए ट्रेंड लाइन ड्रॉ करेंगे। तो हमने ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया, ये आपका पैरेलल चैनल फॉर्मेशन कर दिया, लेकिन यहाँ पे मुझे इंट्राडे लेवल के बेसिस पे कुछ भी ट्रेड नहीं मिला। लेकिन यहाँ पे मुझे क्या मिल गया, इंट्राडे के बेसिस पे हमें तो ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं दिया, लेकिन हमें एक लेवल दे दिया कल के लिए, यानी 18 मई के लिए यहाँ पे हमें एक लेवल प्रोवाइड कर दिया। कैसे, देखिए अगर प्राइस इसके ऊपर निकला तो क्या होगा, यहाँ पे हमें क्या मिलेगा, यहाँ पे हमें बुलिश साइन मिलेगा, फिर आप यहाँ पे बाई साइड की तरफ जा सकते थे अगर ये 16,300 के लेवल को ब्रेक करके ऊपर निकलता, क्योंकि अल्टीमेटली इसी के ऊपर ये आपको ट्रेंड लाइन इंडिकेशन दे रहा है कि यहाँ पे हमें ब्रेकआउट देखने को मिलेगा। और 18 मई को देखिए इसके ऊपर आया भी, यानी आप यहीं पे भी बाई साइड की तरफ एंट्री ले सकते हैं और प्राइस आपका ऑल द वे यहाँ से कहाँ तक गया, 400 तक गया, यानी यहाँ से भी 100 पॉइंट का अपसाइड मूव दिखाया और 50 पॉइंट का प्रॉफिट आप यहाँ से आसानी से बना सकते थे। इसको मैंने अपने इंट्राडे वाले वीडियो में भी एक्सप्लेन किया होगा, तो अगर आप हमारा वीडियो रेगुलर देख रहे होंगे तो इस मूवमेंट को आप आसानी से समझ गए होंगे, जिसका जिक्र मैंने इंट्राडे वाले वीडियो में किया था। तो यहाँ पे आपको ट्रेड बना के नहीं दे रहा, लेकिन नेक्स्ट डे मार्केट के डायरेक्शन को हेल्प करने में बहुत ज़्यादा मदद कर रहा है। अगर आप इसके बेसिस पर ट्रेड लेना चाहते हैं तो आपका स्टॉप लॉस क्या होगा, आप यहाँ पे एंट्री लोगे, स्टॉप लॉस क्या होगा, प्रीवियस डे का क्लोजिंग, यानी जहां पे इसने क्लोज दिया वो हमारा क्या हो जाएगा, एसएल बन जाएगा। और टारगेट प्राइस जो अगला हर्डल है, अगर आप 16,300, 320, 330 किसी भी लेवल बाई करते हैं तो 16,400 ये आपका टारगेट प्राइस हो जाएगा। और स्टॉप लॉस यहाँ पे आपका हो जाएगा लगभग आपका 16,270 के करीब, यानी 50 पॉइंट का स्टॉप लॉस और 50 पॉइंट का लगभग आपका 50 से 70 पॉइंट का target price. Risk reward ratio favour में यहाँ पे आप आसानी से जा सकते हैं। उसके बाद क्या हुआ, यहाँ पे हम और आना चाहेंगे, मल्टीपल आपको एग्जांपल बता रहे हैं ताकि आपको समझने में आसानी हो, सिर्फ हम एक दो एग्जांपल के थ्रू नहीं बता रहे। यहाँ पे वापस से हम 16 मई पे आते हैं। 16 मई को क्या हुआ, यहाँ पे आप दो ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर सकते हैं, देख सकते हैं, एक ये हाई बना, उसके बाद ये हाई बना, फिर ये हाई बना, तो इन सारे हाई को ज्वाइन करते हुए हमने एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर दिया। फिर आपका ये लो है और ये लो है, इस लो को ज्वाइन करते हुए हमने एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर दिया। उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद यहाँ पे हमें क्या देखने को मिला, ब्रेकआउट देखने को मिला। किस लेवल पे, अगर आप देखिए ब्रेकआउट आपको 850 से ऊपर मिला, यानी 15,860 के लेवल पे हमें ब्रेकआउट देखने को मिला, जहां पे हमें क्या करना, बाई साइड की तरफ जाना, ठीक है। अब यहाँ पे हम अपना स्टॉप लॉस डिफाइन करेंगे। स्टॉप लॉस क्या है, दिन का लोएस्ट पॉइंट बाई साइड की तरफ जा रहे हैं, लोएस्ट पॉइंट हमारा कहाँ पे है, आपका 15,770 के करीब, ठीक है। ये हमारा क्या बन जाएगा, स्टॉप लॉस बन जाएगा, यानी यहाँ पे जो हमारा स्टॉप लॉस बनेगा वो लगभग आपका 90 पॉइंट या फिर 80 पॉइंट के करीब यहाँ पे हमारा स्टॉप लॉस बनेगा। अब यहाँ पे अगर हम अपसाइड की तरफ जाते हैं, टारगेट कहाँ पे बनेगा, 860 है, 900, यानी यहाँ पे हमारा जो टारगेट बन रहा है वो लगभग आपका 40 पॉइंट्स का टारगेट बन रहा है। तो यहाँ पे हमारा क्या है, रिस्क रिवॉर्ड रेशियो मेरे फेवर में नहीं है, यानी यहाँ पे अगर हम बात करें तो रिस्क रिवॉर्ड रेशियो यहाँ पे क्या है, मेरे फेवर में नहीं है, इसलिए यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करेंगे। मतलब अगर आप यहाँ पे रिस्क रिवॉर्ड रेशियो अपने फेवर में लाना चाहते हैं तो वो भी आपको देखना पड़ेगा, और आपके फेवर में नहीं है तो ट्रेड एग्जीक्यूट मत करो। उसके बाद देखिए प्राइस आपका ऊपर की तरफ गया, ऑल the way 15,900 के लेवल को टच किया है, यानी जो हमारा टारगेट प्राइस था वहाँ तक टच किया है और वहाँ से नीचे आया। लेकिन यहाँ पे अगर हम 900 के लेवल के लिए जाते हैं तो मुझे 40 पॉइंट का प्रॉफिट मिल जाता, लेकिन हम नहीं जाएंगे क्योंकि रिस्क रिवॉर्ड रेशियो मेरे फेवर में नहीं है। अगर मार्केट नीचे गिरता तो मुझे कितना नुकसान होता, 90 पॉइंट। तो 90 पॉइंट को रिस्क पे रख के हम 40 पॉइंट के लिए नहीं जाएंगे, यानी आपको नब्बे रुपये का नुकसान करके आप चालीस रुपये का प्रॉफिट कमाना नहीं चाहोगे। एटलीस्ट आपका 40 पॉइंट का स्टॉप लॉस भी रहता है, 40 पॉइंट का प्रॉफिट रहता, तब हम इंट्राडे में जा सकते हैं, लेकिन डबल से भी ज़्यादा है तो इसलिए यहाँ पे हम जाना प्रेफर नहीं करेंगे, इसलिए यहाँ पे हम ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करेंगे। तो आपको ये भी देखना होगा रिस्क रिवॉर्ड रेशियो आपके फेवर में होना चाहिए। उसके बाद क्या करेंगे, क्लोजिंग बेसिस पे हम एक और काम करेंगे, इस हाई और यहाँ पे ये हाई और ये हाई को ज्वाइन करते हुए एक अलग सा स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे। इसके बेसिस पे हमें क्या मिलेगा, इसके बेसिस पे हमें एक लेवल मिलेगा कल के लिए। अगर मार्केट इसके ऊपर निकलता है तो क्या करेंगे, हम यहाँ पे बाई साइड की तरफ जाना प्रेफर करेंगे। स्टॉप लॉस क्या होगा, क्लोजिंग पॉइंट। तो देखिए ये 900 के ऊपर ओपन हुआ और यहाँ पे मेरा जो एसएल होगा वो 15,860 करीब एसएल होगा और यहाँ पे हम बाई करेंगे 900 करीब, यानी जो यहाँ पे एसएल हो जाएगा मेरा कितना होगा, 40 पॉइंट का एसएल होगा, 900 बाई कर रहे हैं, ऑल the way 16,000 level करीब जाएगा ही जाएगा। और टारगेट मेरा होगा यहाँ पे कितना, 100 पॉइंट का। रिस्क रिवॉर्ड रेशियो मेरे फेवर में, तो यहाँ पे आप अगले दिन के लिए ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। तो ऑल the way price देखिए सिक्सटीन हंड्रेड, 16,000 के लेवल को आसानी से टच किया। तो देखिए यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, सिर्फ हाई और लो को ले रहे हैं, हमें तीसरा पॉइंट देखना ही नहीं है। सबसे पहले हाई को देखना, दूसरा लो को देखना, तीसरा जो आपको हमेशा देखना रिस्क रिवॉर्ड रेशियो। यहाँ पे हम किसी और पॉइंट के ऊपर बात नहीं कर रहे हैं, बस रिस्क रिवॉर्ड रेशियो मेरे फेवर में होना चाहिए तब ठीक है, अदरवाइज ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करेंगे। उसके बाद यहाँ पे हम प्रीवियस डे आते हैं, यानी आपको 13 मई को दिखाते हैं। 13 मई को क्या हुआ, ये आपका हाई बना, ये हाई बना, ये हाई बना, तीनों को ज्वाइन करते हैं, एक लाइन ड्रॉ कर दिया, ये लो बना, ये लो बना, लाइन ड्रॉ कर दिया, हमें इस तरह का पैटर्न का फॉर्मेशन मिल गया। मतलब ये आपका क्या बन गया, असेंडिंग ट्रायंगुलर पैटर्न। अगर आप पैटर्न को याद कर पा रहे हैं या आप आइडेंटिफाई कर पा रहे हैं ठीक है, नहीं आइडेंटिफाई कर पा रहे कोई दिक्कत नहीं है। मैं ना ही आपको कैंडलस्टिक को आइडेंटिफाई करने बोलता हूँ, ना ही कोई पैटर्न को आइडेंटिफाई करना, बस कैरेक्टरिस्टिक्स को याद रखना और वही काम आएगा। अगर आप नाम याद भी कर लोगे, इसको समझ नहीं पाओगे तो प्रॉफिट बना के नहीं देगा। नाम आपको प्रॉफिट बना के नहीं देगा, प्रॉफिट बना कौन देगा, उसको कैरेक्टरिस्टिक को समझना पड़ेगा। और कैरेक्टरिस्टिक को यहाँ पे समझना है। ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया, नीचे साइड की तरफ निकला, यहाँ पे क्या करेंगे हम, सेल साइड की तरफ जाएंगे, यानी लगभग आपका बोल सकते हैं 16,030 के लेवल पे यहाँ पे हम क्या करेंगे, सेल करेंगे। ठीक है, ये हमारा एंट्री पॉइंट बन गया सेल साइड की तरफ। स्टॉप लॉस क्या होगा, हाईएस्ट पॉइंट लगभग ये आपका 16,080 ले सकते हैं, यानी एसएल जो है वो मेरा 50 पॉइंट्स का हो गया। टारगेट प्राइस क्या होगा, 16,030 है, ऑल the way आपका कहाँ तक जाएगा, 16,950 लेवल तक मिनिमम जाता है दिखेगा। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, जो मेरा टारगेट प्राइस होगा वो लगभग आपका 50 पॉइंट, इनफैक्ट 80 पॉइंट का होगा, क्योंकि 950, 50 पॉइंट उधर 30 पॉइंट इधर, यानी टारगेट मेरा कितना होगा, 80 पॉइंट का होगा। स्टॉप लॉस 50 पॉइंट आसानी से हम जा सकते हैं। रिस्क रिवॉर्ड रेशियो मेरे फेवर में, और ऑल the way देख सकते हैं मार्केट आपका बहुत ज़्यादा नीचे गिरा, उससे हमें मतलब नहीं है। हमें प्रॉफिट कहाँ बुक करना था, 15,950, वहाँ पे हम प्रॉफिट बुक करके एग्जिट हो जाएंगे। यानी अगर आप इंट्राडे ट्रेड करते हैं, छोटे से स्टॉप लॉस और छोटे से टारगेट प्राइस के लिए जाए, टारगेट हिट हुआ, फिर हमें देखना नहीं है कि मार्केट कहाँ तक नीचे गया, कहाँ तक गया, हमें अपना प्रॉफिट बुक करना, मार्केट से निकल जाना, फिर पछताना नहीं है। अगर आप इस तरह से वापस से पछताओगे कि मैंने जल्दी प्रॉफिट बुक कर लिया, मुझे यहाँ पे रुकना चाहिए था, तो मार्केट आपको एक बार बहुत बड़ा नुकसान दे सकता है। इसलिए आपको ये सबको ध्यान देना पड़ेगा। वापस से हम एक और प्रीवियस एग्जाम्पल के थ्रू आपको बताने की कोशिश करें। देखिए हम वापस से कहाँ पे आ रहे हैं, 12 मई के डेट पे आ रहे हैं। हाई हाई हाई, इसको ज्वाइन किया, लो लो, यहाँ पे भी लो है, इसको ज्वाइन करते हुए एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर दिया। अब क्या हुआ, देखिए प्राइस इसको ब्रेक करके नीचे गया, कहाँ पे, 15,750 के लेवल पे प्राइस ब्रेक करके नीचे गया। तो यहाँ पे हम किस टारगेट प्राइस के लिए जा सकते हैं, 15,700 के टारगेट प्राइस के लिए जा सकते हैं, यानी मेरा टारगेट होगा वो कितना होगा, 50 पॉइंट का टारगेट प्राइस होगा। स्टॉप लॉस हाईएस्ट पॉइंट स्टॉप लॉस कहाँ पे मेरा बनवा, लगभग सिक्सटीन थाउजेंड करीब बनवा, यानी स्टॉप लॉस की अगर हम बात करें तो यहाँ से आपका 200 पॉइंट ऊपर का बन रहा है। रिस्क रिवार्ड रेशियो बिल्कुल भी मेरे फेवर में नहीं है, 200 पॉइंट का रिस्क है और यहाँ पे सिर्फ मुझे 50 पॉइंट का प्रॉफिट मिल रहा है। क्या करेंगे, एग्जीक्यूट नहीं करेंगे। और यहाँ पे देखिए मार्केट थोड़ा नीचे आया, फिर आपका अपसाइड की तरफ आ गया, यानी यहाँ पे ये एक तरह का ट्रैप था। तो यहाँ पे आपका एक तरह का ट्रैप था और यहाँ पे हम ट्रैप से भी आसानी से बच गए। किस बेसिस पे, सिर्फ हमने दो लाइन ड्रॉ किया, हाई लो को ज्वाइन किया। हम तीसरा पॉइंट क्या देख रहे हैं, रिस्क रिवॉर्ड रेशियो देख रहे हैं। मेरे फेवर में नहीं आ रहा, हम ट्रेड नहीं ले रहे और वहीं पे क्या हो रहा, ट्रैप आपका बैठा हुआ है। तो यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, वेल डिफाइन है, सेल साइड की तरफ जा रहे हैं, हाईएस्ट पॉइंट को एज ए स्टॉप लॉस ले रहे हैं, बाई साइड की तरफ जा रहे हैं, लोएस्ट पॉइंट को एज ए स्टॉप लॉस ले रहे हैं। रिस्क रिवॉर्ड से मेरे फेवर में ट्रेड लेंगे, नहीं है तो हम ट्रेड नहीं करेंगे। इसी तरीके से और भी आप प्रीवियस एग्जांपल देख सकते हैं, आपको काफ़ी एग्जांपल मिल जाएगा। डेली हम इसके बेसिस पे ट्रेड ले रहे हैं। हमने कहाँ से 19 में से स्टार्ट किया था और कहाँ पे आ गए, आपका 11 में आ गए, यानी लास्ट वन वीक बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल था, उसके बावजूद भी हम डेली इसके बेसिस पे ट्रेड एग्जीक्यूट कर रहे हैं। देख सकते हैं आप, अगर हम इलेवंथ मई की ही बात करें, डेट आप यहाँ पे देख सकते हो, ये आपका इलेवन मई का डेट है। यहाँ पे क्या हो रहा, ये हाई बना, यहाँ पे हाई बना, इन दोनों हाई को ज्वाइन करते हुए एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर दिया, ये लो है, ये लो है, इसको ज्वाइन करते हुए एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर दिया। यहाँ पे प्राइस नीचे साइड की तरफ गिरा, यानी ये आपका 16,120 करीब है। यहाँ पे हम क्या करेंगे, सेल करेंगे। स्टॉप लॉस कहाँ रखेंगे, हाईएस्ट पॉइंट जो कि आपका 16,300, यानी बहुत ऊपर है, रिस्क रिवॉर्ड रेशियो मेरे फेवर में नहीं है, हम ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करेंगे। उसके बाद क्या हुआ, प्राइस आपका ऊपर गया और ये जो ट्रेंड लाइन है इसको ब्रेक करके ऊपर निकला, यानी यहाँ पे हम क्या करेंगे, अब हम बाई साइड की तरफ जा सकते हैं। तो यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ नहीं जाएंगे क्योंकि रिस्क रिवॉर्ड रेशियो मेरे फेवर में नहीं है, हम जाएंगे बाई साइड की तरफ क्योंकि यहाँ पे जो ट्रेंड लाइन हमने ड्रॉ किया उसको ब्रेक करके ऊपर निकला और यहाँ पे कहाँ निकला, ये निकला 16,070 के लेवल पे, और जो मेरा स्टॉप लॉस होगा लोएस्ट पॉइंट होगा लगभग आपका 16,000 के करीब हमारा स्टॉप लॉस होगा, यानी एसएल जो मेरा है 70 पॉइंट का है। और यहाँ पे हम ऑल the way इस हाईएस्ट पॉइंट के लिए जा सकते हैं, या नहीं तो 16,100 150 तक के लिए आसानी से जा सकते हैं। यानी अगर हम यहाँ पे 150 के लिए भी जाते हैं तो मेरा टारगेट प्राइस कितना बनता है, टारगेट प्राइस 75 पॉइंट का बनता है और स्टॉप लॉस 70 पॉइंट का बनता है। रिस्क रिवॉर्ड रेशियो फेवर में आसानी से जा सकते हैं और आपका प्राइस 150 छोड़िए ऑल the way 200 तक गया है। तो यहाँ पे हम 150 पे ही प्रॉफिट बुक करके निकल जाएंगे 16,150। तो इस तरीके से देख सकते हैं हमने ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया, ये हमें यहाँ पे ट्रैप से ही बचा दिया और वापस से एक और ट्रेड एग्जीक्यूट करके दे दिया अगर मार्केट ने डायरेक्शन चेंज किया तो। इसी तरीके से आपको बहुत सारा एग्जांपल मिल जाएगा डेली बेसिस पे, आप इसके बेसिस पे ट्रेड ले सकते हैं। यहाँ पे भी देख सकते हैं आप ट्रेड ले सकते हैं। तो ये आपका काफ़ी सिंपल सा स्ट्रेटजी है, सिर्फ हम दो पॉइंट के ऊपर फोकस कर रहे हैं, हाई लो ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर रहे हैं। उसके बाद हम क्या देख रहे हैं, रिस्क रिवॉर्ड रेशियो, यहाँ पे आपको target, stop loss, entry point सारा कुछ वेल डिफाइन मिल रहा है। तो उम्मीद करते हैं कि आपको ये स्ट्रेटजी काफ़ी आसानी से समझ में आ गया होगा। सो, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, क्योंकि हम इस तरह के वीडियो रेगुलर बेसिस पे आपको बताते रहते हैं। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।